नमस्कार, आप देख रहे हैं के नाइन मीडिया और मैं हूं आपके साथ अरुण कुमार और इस विशेष चर्चा में हमारे साथ मौजूद है Khari Khari News से कुलदीप श्योराण जी। आज की बड़ी खबर पर चर्चा करेंगे। आज बीजेपी की मीटिंग हुई है और स्टेट एक कमेटी है जिसने लोकसभा के अलग-अलग क्षेत्रों के लिए कुछ नाम रेकमेंड किए हैं। उन नामों पर चर्चा करेंगे, उन नामों में कितना वजन है उस चीज पर चर्चा करेंगे और ये भी चर्चा करेंगे इन नामों के अलावा और भी नाम वो आ सकते हैं। सर बहुत बहुत स्वागत है। सर आज जो है स्टेट कमेटी की कोई मीटिंग हुई है बीजेपी की, उसमें कौन-कौन से ऐसे नाम है, किस-किस लोकसभा से वो तय किए गए हैं और क्या इनके बीच में सरप्राइजिंग कैंडिडेट्स भी आएंगे?
हाँ अरुण, आज जो है बीजेपी स्टेट इलेक्शन कमेटी की दिल्ली में मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में प्रदेश के सारे बड़े नेता शामिल थे और जो जो चुनाव कमेटी के मेंबर हैं उनमें से सिर्फ भूपेंद्र यादव के अलावा बाकी सब ने इसमें शिरकत की है और इसके अंदर बीजेपी के सभी 10 के 10 सीटों पर पैनल बनाकर हाईकमान के पास भेजने का फैसला किया गया है। आपको ये बता दें कि बीजेपी ने जो आज का पैनल बनाया है उस पैनल के हिसाब से अंबाला से बंतो कटारिया और बलवंत सिंह सढौरा के अलावा कृष्ण बेदी का नाम भेजा गया है। यानी अंबाला सीट पर तीन नाम इसमें अरुण भेजे गए हैं और इन तीन नामों में अगर देखें तो बंता कटारिया है, बंतो कटारिया
पहली प्रेफरेंस में आते हैं।
नहीं, क्या है कि इसमें एक बात हम सबको बता दें कि बीजेपी ने इस मीटिंग के अंदर सबसे पहले फैसला ये किया कि जो नौ के नौ सांसद हैं उनके नाम रिकमेंड किए जाएंगे और जो बंतो कटारिया है वो स्वर्गीय रतनलाल कटारिया की धर्मपत्नी है, इसलिए उनका नाम भी उस खाते में भेजा गया है। वहाँ पर जो दो और नाम हैं वो बलवंत सिंह सढौरा, सढौरा के पहले एमएलए रहे हैं और इसके अलावा कृष्ण बेदी 2014 की बीजेपी सरकार में मंत्री रहे हैं।
और मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के खासम खास भी हैं।
अगर बंतो हाँ, ये अगर हम तीनों नामों को देखें तो बंतो कटारिया को टिकट इसलिए मिल सकती है सहानुभूति वोट हासिल करने के लिए।
इमोशंस।
हाँ, और बलवंत सिंह सढौरा पुराने नेता हैं। अगर बंतो कटारिया अगर टिकट करता है तो इस हिसाब से अगर लोकल किसी कैंडिडेट को टिकट देना है तो बलवंत सिंह सढौरा बीजेपी के सबसे मजबूत कैंडिडेट हो सकते हैं। जो तीसरे प्रत्याशी जो आपने बताया कृष्ण बेदी, वो मंत्री भी रहे हैं और सीएम मनोहर लाल खट्टर के सबसे नज़दीकी नेताओं में शामिल हैं, जिनके ऊपर खास कृपा दृष्टि खट्टर साहब की रहती है, उन नेताओं में शामिल हैं। उसके बाद बात करते हैं कुरुक्षेत्र की।
सर पर, सर एक सरप्राइजिंग कैंडिडेट्स कौन हो सकता है? क्या अशोक तंवर का जिस तरह से ज्वाइन हुई थी आ सक
देखिए, सरप्राइजिंग जो चेहरा इस सीट के ऊपर अशोक तंवर हो सकते हैं, क्योंकि अशोक तंवर खुद भी जो है सिरसा की बजाय अंबाला से चुनाव लड़ना चाहते हैं। कोई सरप्राइजिंग कोई फैक्टर यहाँ कोई फेस आएगा तो अशोक तंवर के तौर पर वो हो सकता है। कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट के ऊपर नायब सैनी खुद वहां से सांसद हैं, बीजेपी के प्रदेश के अध्यक्ष हैं, इसलिए अध्यक्ष के नाते और जो है वर्तमान सांसद के नाते उनका नाम गया है। अब दूसरा जो नाम है वो बीजेपी हाईकमान के पास छोड़ दिया गया है, यानी बीजेपी हाईकमान तय करेगा कि पैनल में दूसरा नाम कौन होगा। और सरप्राइजिंग नाम के तौर पर वहां पर जो चर्चा चल रही है वो जिंदल फैमिली की चल रही है, उसमें नवीन जिंदल खुद भी शामिल हो सकते हैं या उनकी धर्मपत्नी शालू जिंदल भी प्रत्याशी हो सकती हैं।
नवीन जिंदल, जिंदल फैमिली की।
इसके अलावा जो तीसरे दावेदार के तौर पर जो है डीडी शर्मा भी ट्राई कर रहे हैं, उनका नाम भी हो सकता है।
चौथे दावेदार के तौर पर समाज सेवी के तौर पर काम कर रहे संदीप गर्ग भी अगर बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं तो वो भी इसमें शामिल हो सकते हैं। यानी कुरुक्षेत्र सीट के ऊपर बीजेपी ने पूरा सिस्टम खुला छोड़ा है, ऑप्शन खुले छोड़े हैं कि हाईकमान बाहर से किस फेस को लेके आते हैं या डीडी शर्मा जो अभी बीजेपी में मौजूद हैं उनको टिकट देने का काम करते हैं। यानी कुरुक्षेत्र सीट को ओपन छोड़ दिया है, यानी हाईकमान जो फैसला करेगा वो कुरुक्षेत्र सीट पर नया ही चेहरा चुनाव मैदान में आएगा।
बिल्कुल, उसके बाद सोनीपत लोकसभा।
नहीं, सोनीपत के बारे हम जीटी रोड को कवर करते हैं उसके हिसाब से पहले हाँ करनाल।
अच्छा जीटी रोड जीटी रोड करे पहले करनाल करनाल आएगा पहले।
करनाल पे पहला नाम जो है संजय भाटिया जो वर्तमान सांसद हैं उनका नाम है। उसके बाद पर एडवोकेट वेदपाल का भी नाम वहां पर डाला गया है। एडवोकेट वेदपाल ने पिछला जो चुनाव था विधानसभा को पुंडरी से लड़ा था, वो चुनाव हार गए थे। वो भी बीजेपी के बड़े नेताओं में शामिल हैं, वो लगातार महामंत्री बनते आए हैं, यानी संघ परिवार बीजेपी दोनों का आशीर्वाद है, तो वो भी वहां से चुनाव लड़ने के इच्छुक हैं, इसलिए उनका नाम भी वहां पर आया है। जो तीसरा नाम है वहां पर योगेंद्र राणा का है। सुनने में आ रहा है कि बीजेपी एक टिकट इस बार किसी न किसी राजपूत नेता को दे सकती है, तो योगेंद्र राणा बीजेपी के जिला अध्यक्ष भी हैं। और खास बात यह अरुण की करनाल लोकसभा सीट पर लगभग एक लाख पैंतीस हजार के करीब जो है राजपूत वोट हैं, तो कहीं ना कहीं पूरे प्रदेश के राजपूतों को पहली बार टिकट देने के उद्देश्य से योगेंद्र राणा की लॉटरी भी यहाँ पर लग सकती है, क्योंकि जो है सुरेंद्र भाट और संजय भाटिया खुद चुनाव नहीं लड़ना चाहते हैं।
सर, स, स,
वैसे तो उनकी पकड़ दोनों जगह है, संघ में भी बीजेपी में, लेकिन वो खुद विधानसभा चुनाव लड़ना चाहते हैं। तो ऐसा होता है तो उस कंडीशन में देखने की बात रहेगी वेदपाल जो बड़े मजबूत संगठन के नेता हैं उनमें और योगेंद्र राणा जो लोकल नेता है उनमें से किसके ऊपर हाईकमान यस करेगा, ये देखने की बात रहेगी।
पुराने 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 नेता। सर बड़ी बात है, सबसे बड़ी जीत हुई थी करनाल की, देश में दूसरी सबसे बड़ी जीत थी।
नहीं नहीं, सबसे बड़ी जीत तो आपकी हुई थी फरीदाबाद के अंदर के पी गुर्जर जो चुनाव जीते थे, नंबर दो के ऊपर जो जीत वो करनाल की रही थी जो।
हम्म।
और जहां तक सोनीपत की बात है, सोनीपत में चार नामों का पैनल भेजा गया इसमें वर्तमान सांसद रमेश कौशिक का नाम नंबर एक पर है, क्योंकि हमने बताया ना कि जो सांसद हैं उनका नाम हर एक जगह नंबर एक पर है, तो वो ऑटोमेटिकली नाम डाला गया है।
रेकमेंड रेकमेंड किया गया।
उसके बाद मोहनलाल बड़ौली जो राय के विधायक हैं उनका नाम भी इसमें शामिल किया गया है। तीसरे नाम के तौर पर जींद के जिला अध्यक्ष बीजेपी के राजू मोर का नाम भी इसमें शामिल है और चौथे कैंडिडेट के तौर पर तीर्थ राणा भी इसमें शामिल हैं।
जो पूर्व जिला अध्यक्ष हैं।
सोनीपत एक हाँ सोनीपत एक ऐसी सीट है जहां पर चार लोगों का पैनल भेजा गया है।
अच्छा।
हाईकमान ने कहा था दो लोगों का, लेकिन तीन सीटों पर तीन तीन नाम है और यह इकलौती ऐसी सीट है जिसमें चार नामों का पैनल भेजा गया है। यानी इस सीट को लेकर खिंचातानी रहेगी कि भी यहाँ पर जाट चेहरे को देना है या ब्राह्मण चेहरे को देना है। तो रमेश कौशिक और बड़ौली दोनों ब्राह्मण चेहरे हैं। रमेश कौशिक दो बार सांसद बन चुके हैं, तो तीसरी बार उनको टिकट मिलने की संभावनाएं बेहद कम है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर इसमें योगेश्वर दत्त का नाम नहीं है और मुझे लगता है कि इस सीट के ऊपर सरप्राइजिंग चेहरे के तौर पर योगेश्वर दत्त का नाम आ सकता है, क्योंकि विधानसभा का चुनाव भी दोनों बार योगेश्वर दत्त ने हाईकमान से टिकट लाकर लड़ा था, तो यही कहानी तीसरी बार हैट्रिक टिकट लाने की हाईकमान की लग सकती है। यानी सरप्राइजिंग फेस इस सोनीपत सीट के ऊपर योगेश्वर दत्त हो सकते हैं।
राजू मोर और तीरथ राणा दो जाट चेहरे हो गए, दो ब्राह्मण चेहरे हो गए, इन दोनों के बीच में से पहलवान जो है वो आ सकता है योगेश्वर दत्त, ये भी हो सकता है।
हाँ ये भी आ सकता है, आ सकता, बिल्कुल आ सकता है। देखिए सिंपल सी बात है कि जो
लेकिन सर देखिए एक चीज है, वहां से जब हाईवे चलते हैं, चाहे अंबाला हो करनाल हो, सभी जो हैं वो बीजेपी फेवरेबल सी सीटें हैं, लेकिन सोनीपत में आके ना बड़ा फिफ्टी फिफ्टी का मामला है, क्योंकि यहाँ पे हुड्डा का थोड़ा सा दाव मजबूत है।
दाव, देखो दाव मजबूत है, लेकिन दाव लेकिन दाव पिछले, देखो दाव पिछले बार, दाव पिछले बार भी फेल कर दिया था रमेश कौशिक ने, तो इसमें देखिए मोदी की लहर तो अब की बार भी, मोदी की लहर तो अब की बार भी राम मंदिर के बाद उनका ग्राफ और बढ़ा है।
तो इसके लिए कोई हैवी वेट नेता ही चाहिएगा उनको हराने के लिए। नहीं, मोदी की लहर थी सर, मोदी की लहर में तो दीपेंद्र भी हार गया था।
लेकिन ये सही बात है कि कांग्रेस को भी मजबूत चेहरा देना पड़ेगा और बीजेपी को भी असरदार चेहरा देना पड़ेगा अगर सीट जीतनी है। अगर उन्होंने कमजोर चेहरा दे दिया तो बीजेपी के नुकसान हो सकता है।
बिल्कुल।
अब देखने की बात है कि इसलिए सोनीपत के ऊपर चार नाम गए हैं और चार नाम के बाद भी पांचवा नाम सरप्राइजिंग आ सकता है। देखिए योगेश्वर दत्त एक बड़े पर्सनैलिटी है, सेलिब्रिटी भी हैं और जाना माना नाम है, इसलिए वो कैंडिडेट बीजेपी के हो सकते हैं।
सेलिब्रिटीज। उसके बाद रोहतक,
रोहतक सीट के ऊपर दो नाम गए हैं, अरविंद शर्मा का और बीजेपी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और मंत्री ओम प्रकाश धनखड़ का। तो दोनों ही एक अलग अलग कॉम्बिनेशन के नेता हैं। जहां तक अरविंद शर्मा की बात है तो दीपेंद्र हुड्डा को हराने के बाद वो दमदार नेता के तौर पर स्थापित हुए हैं और बीजेपी के एक बड़े खेमे का मानना है कि दूसरी बार अगर दीपेंद्र हुड्डा कोई हरा सकता है तो वो दीपेंद्र हुड्डा के सामने सीधे तौर पर अरविंद शर्मा के नाम का चेहरा ही सामने आता है। ओम प्रकाश धनखड़ की बात यह है कि वो इकलौते ऐसी लिस्ट में नाम है जिनकी दो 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 सीटों पर उनके पैनल में नाम भेजा गया है, यानी रोहतक और इसके अलावा भिवानी महेंद्रगढ़ सीट के ऊपर भेजा गया है। हम कंबाइन कर देते हैं, भिवानी महेंद्रगढ़ के ऊपर दो लोगों का नाम गया है जिनमें वर्तमान सांसद धर्मवीर शामिल है और इसके साथ साथ ओम प्रकाश धनखड़ भी शामिल है।
धर्मवीर और ओम प्रकाश धनखड़,
लेकिन मुझे लगता है उनकी ओम प्रकाश धनखड़ का नाम तो दोनों जगह है, लेकिन मुझे लगता है कि दोनों जगह में एक जगह भी फाइनल नाम नहीं आ पाएगा।
एक जगह भी नहीं आएगा। और नहीं हो सकता, हो सकता है।
इसमें भिवानी महेंद्रगढ़ के ऊपर जो है अगर कोई सरप्राइजिंग फेस है, उस सरप्राइजिंग फेस के तौर पर अगर बीजेपी ने किसी गैर जाट चेहरे के ऊपर लाने का अगर फैसला किया तो केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव हो सकते हैं। उनको इलेक्शन कमेटी में भी शामिल किया गया है और उनके नाम के चर्चे भी हैं और उनके जो समर्थकों को एक्टिवेट करते हुए जो है पूरे पार्लियामेंट में देखा भी गया है। यानी अगर दो अगर यादवों को टिकट दी गई तो उस कंडीशन में भूपेंद्र यादव भिवानी महेंद्रगढ़ सीट से प्रत्याशी बीजेपी के हो सकते हैं।
हो हो बिल्कुल।
जहाँ तक रोहतक की बात है, फिर चर्चा करते हैं कि रोहतक सीट को बीजेपी भी सबसे सीरियस सीट मानती है। पिछली बार भी मात्र छह हजार वोटों से दीपेंद्र हुड्डा आ रहे थे, तो इस बार सीट को दोबारा जीतने के लिए वो क्या सरप्राइजिंग तौर पर क्या बाबा बालकनाथ को लेकर आते हैं तीसरे प्रत्याशी के तौर पर, या कोई और सरप्राइजिंग कोई फेस लेके आते हैं, ये देखने की बात रहेगी।
हम्म। बिल्कुल। उसके बाद हिसार,
हिसार सीट के ऊपर पहले नाम के तौर पर वही ब्रजेंद्र सिंह पहले चेहरे के नाम पर मौजूद हैं। उसके अलावा कैप्टन अभिमन्यु और विधानसभा के उपाध्यक्ष रणवीर गंगवा के नाम दो डाले गए हैं। यानी अगर जाट को टिकट बीजेपी हिसार से देगी तो कैप्टन अभिमन्यु का नाम इकलौता तौर पर सबसे आगे मजबूती के तौर पर मौजूद है। और दूसरे नाम के तौर पर अगर नॉन जाट को टिकट दी जाती है तो उसमें रणवीर गंगवा का नाम भेजा गया है।
गंगवा। सर बड़ी बात है, देखिए कहीं ना कहीं जो ब्रजेंद्र की बात है वो है चीजें, मतलब बीजेपी जेजेपी का गठबंधन रहता नहीं रहता, वो क्लियर कर चुके हैं कि हम साथ में नहीं रहेंगे अगर जेजेपी के साथ आप रहे तो। तो इस लिहाज से भी ब्रजेंद्र सिंह की टिकट वो है जो कट सकती है। और दूसरी चीज ये भी है कि वो अभी वो सिनेरियो भी नहीं बन रहा है, वो छवि नहीं बन पाई है हिसार लोकसभा में जो ब्रजेंद्र चाहते थे कि बन जाए।
हाँ, एक सांसद
नुकसान एक हुआ है देखो पार्टी को वहां पे।
एक सांसद के तौर पर जो परफॉर्मेंस ब्रजेंद्र सिंह से पार्टी उम्मीद कर रही थी उस पर खरे नहीं उतरे हैं और इसलिए टिकट कटने वालों की सूची में सबसे पहला नाम भी ब्रजेंद्र सिंह का है। यहाँ पर सरप्राइजिंग फेस के ऊपर रणजीत सिंह चौटाला भी हो सकते हैं, क्योंकि रणजीत सिंह खुद भी टिकट की बार बार ये जो है इच्छा जाहिर कर रहे हैं कि वो बीजेपी चुनाव लड़ना चाहते हैं, वो पूरी कोशिश भी कर रहे हैं।
क्या बात है
यानी अगर बीजेपी ने अगर रणजीत सिंह को बीजेपी अपने शामिल कर लिया, उनको उतार दिया, तो उसमें कोई असर नहीं होना चाहिए।
सर 10 की 10 लोकसभा सीटों में एक बार मैं ये पूछना चाहूंगा, क्या जो रिजर्व है वो तो है एससी के लिए, क्या बैकवर्ड के नाम भी शामिल किया गया, कुछ बैलेंस बनाने की कोशिश की गई है?
देखिए, आप अगर जो रणवीर गंगवा हैं वो बैकवर्ड नेता के तौर पर मौजूद हैं, तो मुझे लगता है कि इस बार एक बैकवर्ड नेता को टिकट मिल सकती है और उस सूची में कहीं ना कहीं रणवीर गंगवा का नाम भी आ सकता है।
तो ऐसे तो फिर कैप्टन अभिमन्यु की धड़कनें बढ़ जाएंगी।
देखिए, तो बढ़ेंगी जब दो दो नाम चले गए हैं और ऑप्शन के तौर पर जो है एक मजबूत जो है दावेदार साथ में मौजूद है, तो निश्चित तौर पर परेशानी तो होगी, रातों की नींद भी उड़ेगी और टिकट का फैसला होने तक जो है कहीं ना कहीं आदमी को चिंता तो रहेगी।
सर ए, एक चीज बीच में ये और पूछना चाह रहा था, अगर जैसे हिसार से जो है बैकवर्ड चेहरा आ जाता है तो फिर सोनीपत से जाट को देनी पड़ेगी टिकट, ऐसा भी कुछ सिनेरियो बन, बन सकती है चीजें?
देखिए, उस सिनेरियो अगर बीजेपी का जो पैटर्न है वो पैटर्न ये भी हो सकता है कि भाई रोहतक पर जाट को दे दे।
अच्छा, रोहतक जाट में दे दे, सोनीपत ब्राह्मण को दे दे और हिसार में जो है वो बैकवर्ड को दे दे,
हाँ हाँ, बैकवर्ड को दे दें, ये कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। ये जो बीजेपी के जो प्लानिंग चल रही है, तो ये जो लिस्ट बनाई गई है, ये जो स्टेट जो है चुनाव समिति है, कमेटी है, उसने रिकमेंडेशन करके हाईकमान को भेजा है पैनल बना के।
क्या बात
अब हाईकमान आगे तय करेगा इनमें से जो सर्वे करा के इनकी परफॉर्मेंस देकर, क्योंकि नौ के नौ सांसदों के नाम इसमें शामिल हैं, तो इसलिए बीजेपी हाईकमान इनमें से कितने नामों को रिजेक्ट करेगा, कितने को मंजूरी देगा, ये तो बाद का सवाल है। अब हम आते हैं सिरसा के ऊपर।
जी।
सिरसा में दो ही नाम है, वर्तमान सांसद सुनीता दुग्गल पहले नंबर पर हैं और अब ताज़ा ताज़ा बीजेपी में शामिल हुए अशोक तंवर नंबर दो पर हैं।
अशोक तंवर।
देखिए, अशोक तंवर का नाम यहाँ पर इसलिए भी डाला गया है क्योंकि उनकी पुरानी सीट है, सांसद रहे हैं, उनका अपना वोट बैंक भी है और इसलिए नाम वहाँ पर इनका डाला गया है।
सिरसा से पहले पहले रह चुके हैं।
यहाँ पर सरप्राइजिंग फेस के तौर पर अगर तंवर यहाँ से चुनाव नहीं लड़ते हैं तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं जो एक नया चेहरा इसमें आ सकता है, वो जो बलकौर सिंह का नाम का हो सकता है।
बिल्कुल।
बलकौर सिंह से कालांवाली से एमएलए रहे हैं, उनकी छवि भी ठीक है और बीजेपी अगर तंवर को यहाँ से नहीं उतारती है तो यहाँ पर बलकौर सिंह आ सकते हैं। वैसे ये बात है कि तंवर के लिए अंबाला के बजाय मुझे पर्सनल तौर के ऊपर जो है सिरसा सीट ज़्यादा सेफ़ नजर आती है।
बिल्कुल। सिरसा ज़्यादा सेफ़ लगता है। बिल्कुल, बड़ी बात है। तो अभी बात करें गुरुग्राम लोकसभा की।
हाँ, गुरुग्राम सीट के ऊपर जो है दो चेहरों का पैनल भेजा गया। पहला वर्तमान सांसद और केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह का है और दूसरा सुधा यादव का है। देखिए, मुझे लगता है कि अगर इस लिस्ट में जो जितने भी सांसद हैं, अगर उसमें किसी की अगर सबसे अगर कोई पक्की टिकट है तो मुझे गुरुग्राम पर राव इंद्रजीत की नजर आती है। सुधा यादव बेशक एक सीनियर नेता है बीजेपी की, यहाँ से सांसद भी रही हैं, लेकिन जाहिर तौर पर राव इंद्रजीत की टिकट नहीं कटेगी और खुद प्रधानमंत्री मोदी भी रिवाड़ी में आकर उनके बारे में अपना मित्र बता चुके हैं। तो यहाँ पर सिर्फ जो है जो फॉर्मेलिटी है दो नामों की, मुझे लगता है उसी के तहत जो है सुधा यादव का नाम भेजा गया है और राव इंद्रजीत की यहाँ पर मुझे पक्की टिकट नजर आती है।
और फरीदाबाद?
फरीदाबाद सीट के ऊपर जो है एक मुझे लगता है एक तगड़ा कंपटीशन होगा कि जो दो नाम भेजे गए हैं, पहला केंद्रीय मंत्री कृष्णपाल गुर्जर का और दूसरे हैं पूर्व मंत्री विपुल गोयल का। दोनों ही नेताओं के बीच में छत्तीस का आंकड़ा है। <laughs> इस कंडीशन में फरीदाबाद सीट को लेकर कहा जा सकता है कि के पी गुर्जर के लिए रास्ता तंग हो सकता है कि विपुल गोयल का नाम इस सूची में आना कहीं ना कहीं सरप्राइजिंग रहेगा ये, और ये सरप्राइजिंग उनको परेशानी देने का काम करेगा और उनको टिकट हासिल करने के लिए भारी कोशिश करनी पड़ सकती है।
सरप्राइजिंग है।
लेकिन इसमें एक ट्विस्ट भी है, सुनने में यह आ रहा है कि खुद कृष्णपाल गुर्जर अब सीएम बनने की हसरत दिल में रखे हुए हैं, तो खुद चाहते हैं कि विधानसभा का चुनाव लड़े। अगर ऐसे उनकी अगर मंशा है, ऐसी उनकी इच्छा है, तो विपुल गोयल का रास्ता साफ हो जाएगा, वो लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे और तिगांव सीट से कृष्णपाल गुर्जर फिर विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे।
तो विपुल गोयल आ जाएँगे। बिल्कुल बड़ी बात है, ये थी आज की बड़ी खबर जो कि आज बीजेपी ने जिस तरह से एक पैनल बनाया और उसके बाद नामों को भेजा गया है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं हमें ज़रूर बताएँ कमेंट करके और इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर करें। नमस्कार।